हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ एंटीएस केस में सिंध हुकुमत को अदालती महाद पर शिकस्त हाई कोट में दोबारा टेस्ट लेने का फैसला कल अदम खरार दे दिया मेडिकल यूनिवर्सिटी जाखरा टेस्ट के साबगा नताइच बर खरार रखने का हुक्म बच्चों और वालिदेन में खुश्री की लहर मिचाईया तक्ती बहुत खुश्रा आरे हैं माशला फैसला हमारे हक्त में हुए है आज हम बड़ा खुशी महसूस कर रहे हैं और जो भी मीडिया है इवें पास्बान पार्टी उन्हें ने वहमें बड़ा सपोर्ट की है इस्पेशली सर्ड दुनिया निउस जो कामरान साब है वो बिल्कुल नीटरली फैसला ले रहते हैं हमें अपने अल्ला पाग पर परोसा दा और अल्ला पाग ने हमें जीत दी है और हम सब के शुकर खुशारे हैं जो जो हमें आए हमें सपोर्ट करने हैं साबक वजीर आदम की तैयारे ने उड़ान भर ली नवास रीफ लंदन में एहलिया कीती मारदारी करेंगे मर्यम नवास भी हम रहा अदालत ने एक हफ़ते के लिए हाज़ी से स्तस्ना दिया था सरी फैमिली के खिलाफ नए ब्रेफिंसिस की समाथ कैप्टन डिटाइट सफ़तर एक तसाब अदालत में पेश हाजरी से इस्तस्ना की दख्वास नवास शरीफ को मेड इन पाकिस्तान होने के वज़ा से निकाला गया आज माईशे हमेशा नेक लोगों पर आती है मीदिया से गुफ्टिकों इमरान खान तुम खौफ जदा थे नवास शरीफ साब से तुम कहते थे के नवास शरीफ नू उठा दे हो ते में नू ले आदे हो ते मैं इमरान खान को कहता हूँ के सारी दुनिया सारा पिंड चौधरी बनेगा मरासिया दा बाल चौधरी नहीं बनेगा वजीर मुमलिकत पानी औ बिजली के मुखालिपीन को जटके इमरान खान अमपायर की बाते करते हैं जावेद थाश्मी ने साजश में नकाब की नवास शरीफ ने इदारों के एतराम में अगदा छोड़ा आएंदा इंतखाबाद में खैबर पक्तुनखा में भी स्टेरों का राज होगा आबिद शेरली की मुल्दान में गुख सुकू इसलाम अबाद में जयालों का शो पीपल्स पार्टी का पचास अला जर्सन शायाने शान तरीके से मनाने की तैयारिया मुकमल परेड ग्रावन में पिंडाल सच गया काफलों की आमत का सलसला जारी जेमिन बिलावल भुटो खिताब करेंगे गराजी सुप्रीम कोट में महौलियाती आलूदगी से मतलिक केस की समात हकूमत मन्चूबर पर काम कर रही है एड्वुकेट जर्नल सिंद के दलाए आपके बियानात वज़िर आला को फसा रहे है वज़ाहत दें अपना किबला दरुस्त करें अवाम की सहत और जिंदगी पर कोई समझोता नहीं करेंगे चीफ जस्तिस साकिब निस्टार के रहे है लियारी एक्स्प्रिस वे पीपल्स पार्टी हुकूमत के गले की हड़ी बन गया सिंधाई कोट ने 31 दिसंबर तक दोनों ट्रैक फाल करने की डेडलाइन दे दी जल्द मुकमल ना किया गया तो अखराजात में बेताहाशा अदाफे के बाइस मौामला नाव को भिजवा देंगे अदालत के रिमा दीवी उपर नौजवान की हलाकत का मौामला मजीद उलच गया वाके की नई सी सी टीवी पुटेज दुनिया नियूज ने हासल कर ली जखमी डॉक्टर रहीम का गिरफ़तार मुल्जम को पहचानने से इंका खावर को कल दुबारा अदालत में पेश किया जाएगा ताने हाइ मोरे टांकिन को आईडी रिपोर्ट पब्लिक करने के फैसले के खिलाफ अपीर लाहर हाई कोट का तीन रुपनी बेंच मेहफूज पैसरा आज सुनाएगा मेजर मुहम्मद अकरम शही दुश्मन नाम सुनते ही काप उठे 65 की जंग में बतार कप्तान लाहर के महास पर लड़े खतर में भी मसलसल पाच दिन और पाच राते सीना तांकर मुकाबला करते रहे जुर्टों बहादुरी की दास्तान रखम करने पर निशाने हैदर से नवाजा गया यो में शहादर पाक्टीन दोस्ती का एक और नजारा पाकिस्तान मैरिटाइम सेकेरिटी एजनसी के लिए तैयार करदा पेट्रॉलिंग जहास समंदर में उताद दिया गया सीपैक का मनसूबा पाकिस्तान को इलाका इतिजारती मरकज में बदल देगा नेवल चीफ का तक्रीब से खिताब सर्दी जोर बिखाने लगी दल बदीन का दरज़ा अहरारत मनफी पांच कोईटा और कलाप में मनफी एक रिकॉर्ड किया गया ठंड की वज़ा से पानी जम गया समीन से आलूर्गी का खात्मा दुनिया भर की तरहा पाकिस्तान में भी सौिल डे हुकुमत पानी की जरुरियाद पूरी करे कैमिकल से पाक हाथ का इस्तेहमाल मेनफ कशों ने मसाईल का हल बता दिया चान एरान समेट शे मुस्लिम मुमालिक के शेहरियों का अमरीकिया में दाखला बंग अमरीकिय सौ्प्रीम कोट ने भी डानल्ड टरॉम के तैसले की तासी कर दी साथ जजजे ने हमायत दो की मुखालफ़त यामे में साबक सदर अब्दूला साले के कतल के बाद सुरतहाल मजीद बिगड़ गई कतल का एक केस है और डॉक्टर रहीम के सिक्यरिटी गार्ड को पुलिस ने अब गिरफ़तार कर लिया है और मुकदमे में अब तक मजमुई तो पर अगर बात की जाए तो तीन गिरफ़तारिया हो चुकी है हमारे डुमाइन दे फैसल शकील हमारे साथ मौजूद है मजीद उनसे जाए दे फैसल इस गिरफ़तारी से मतलिक भी बिताई है और ये भी बिताईएगा कि यूँ दिखाए दिर जिससे केस औरश्टा चला जा रहा है मजीद किरदार सामने आ रहे है तो इसके कहना है कि ये जो है वो नौकरी के लिए डॉक्टर अब्दुर रहीम के पास आया होता ये उनका कोई मुलाजिम नहीं है और ये उस वक्त मौके पर मौजूद था और इसके सामने तमाम वारदात हुई है इसके कहना है कि इसने फाइरिंग नहीं किये और पुलिस का ये कहना है कि उनकी तलाश में जापे मारे जा रहे है जबके थाने में जो खावर नामी जो मुल्दिम है उसको वी वी एडिपी प्रोटोकोल दिया जा रहा है उसको जो है वो पुलिस अफसरान अपने पास रखे हुए और मीडिया से मिलने या किसी भी और दीगर शक्सियत से मिलने की अजाज़त दी जा रही है उदर सुप्रेम कोट में माहलियाती आलूदगी से मुतालग के इसकी समात हुई जिस पर एड़ोकेट जैनल सेंट के दलाइल जारी है और उन्होंने कहा है कि हुकुमत मनसुबों पर काम कर रही है चीफ जस्टिस ने इस मौके पर आहम निमास दिये उन्होंने कहा कि आपके बयान से तो लगता है जैसे मसाला हल हो गया आज की अदालती का रवाई से मुतालग हम अजीद बात कर लेते हैं उन्होंने अपनी नाकामी का या नाहली का इतराफ भी किया उनका कहना था कि हम अपनी जो हमारी नाकामी है हम उसका इतराफ करें बहुत सारे ऐसे मसाल हैं जिनको हम हल नहीं कर सके के अलेक्ट्रिक को चार्सो पिचा उनका कहना था कि जो सुर्थाल बनी है उसके मताबक हम अपनी नायली पर नादम हैं और आपके शुकर गुजार हैं कि अदालते उजमा इस पर कारवाई कर रही है महालाती अलूद्गी से मतालिक तास्मूरी समाथ अब अदालत ने 23 दिसंबर तक मुल्टवी कर दी है और एडुकर जनरल सिंध और दीगर को हदाय देए कि आइंदा समाथ पर जो तफ़िली रिपोर्ट्स अदालत के रुबरू पेश की जाएं ठीक है बहुत शुक्री आलिया अकतली राना सिंध हाई कोट ने लियारी एक्सप्रेस रे से मतालिक भी एक बड़ा फैसला दे दिया है दोनों ट्रैक 31 दिसंबर तक फाल करने की डेडलाइन दे दी गई है तो आज सिंध हाई कोट से जो खबरे आ रही है सिंध हकूमत से मतालिक वो कुछ अच्छी नहीं है लियारी एक्सप्रेस रे का जो मौामला है जो कि ताखीर का शिकार है अकराजात बढ़ रहे हैं और इस सिंध हाई कोट तक पहुंची है आज इस पर एक डेडलाइन मुकर्र कर दी गई है और वो है 31 दिसंबर तक की तो इस हवाले से भी एक आहम फैसला अदालत का सामने आया है और ये कहा गया है कि मंतुबे को जल्द हुकमल कर लिया जाए अब आपको बताएं कि आबिच शेर अली कहते हैं कि इमरान खान का जहनी तबाजन ठीक नहीं है कहता हूँ उनका जहनी तबादन ठीक नहीं है वो कुछ ज्यादा ही उनकी वो सप्लाई बढ़ गी है दमाग की तो ये इमरान खान तुम खौफ जदा थे नवाज शरीव साब से तुम कहते थे के नवाज शरीव नो उटा दे हो ते में नो ले आदे हो तो मैं इमरान खान को कहता हूँ कि सारी दुनिया सारा पिंड चौदरी बन जेगा मरासियां दा बाल चौदरी नहीं बनेगा तु जो मर्जी सोईते रहो जब इंतखाबात होंगे दो हजार अठारा में तुम इंशालला रूते रह जोगे और पाकिस्तान तरक्की करता रह जागा तुमारी नहूसत और तुमारे धरनों की वज़ा से तुमारी नेगिटिव बातों की वज़ा से आई पाकिस्तान पीछे चला गया इसलाम अबाद की थासाब Champs एदालत नेवा जिसे नाब रूसी से बहेँ पेश हुए होए और उनकी जानब से हाजरी से एस्तस्था की दरखास कर दीगई है शरीफ फैमली के खिलाफ आज के रोज भी नैब रेफरेंसेस पर समात हुई गो कि आज साबक वजीर आजम नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी अदालत में पेश नहीं हुए ये दोनों ही क्योंकि इस्तस्ना मिला है इन्हें और ये लंडन रवाना हो चुके हैं जबके कै मेडन पाकिस्तान होने की वज़ा से निकाला गया ऐसा कहना था कैप्तिन डिटाइट सफ्थर का नवाज शरीफ पाकिस्तान को आगे लेकर जाना चाहते हैं उन्हें मजीद कहा कि आजमाईशे हमेशा नेक लोगों पर आती हैं कुछ लोग बेहाया एजेंडा लेकर आए है उन्हें मजीद क्या कहा आपको सुनाते हैं या ला की धरती है और जो ये तब्दीली लेके हैं हमारी मसाज़त बात थी इन्होंने एक बेहायाई का एजेंडा लेके हैं मैं सडकों की डिवेलिमेंट हॉस्पिटल की डिवेलिमेंट थाने और पटवार खाने के कल्चर को बदलने को डिवेलिमेंट नहीं समझता हूं कैपटन रिटार्ट सफदर ने क्या गुफटगू की आपने सुना आपको ये बताएं कि साबख वजीर आजम नवाज शरीफ बरास्ता दोहा लंदन के लिए रवाना हो चुके हैं नवाज शरीफ अपनी अहलिया बेगम कुलसूम नवाज की तिमारदारी करेंगे और मरियम नवाज जो हैं वो भी अपने वालत के साथ लंदन के लिए रवाना हुई है अदालत सुरों ने इस तसना हासल कर लिया था वापसी से मुतलिक अभी हत्मी तोर पर कुछ नहीं कहा जा सकता लेकिन ये बताया गया है कि लंदन वो रवाना हो चुके हैं और कुछ दिन वहीं खयाम करेंगे पीपल्स पार्टी पचास साल की हो गई और इसलिए उनकी जानिब से जशन मनाया जा रहा है अर्ट्स काराटी पार्टी पार्टी टॉट ब करुछ दिन वाद़ियों ये ये जानिब से लिती जानिया है